हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम एक अन्बॉक्सिंग एंड प्लस रिव्यू करेंगे जो कि हमें लूम सोलर की तरफ से बेजा गया आप देख सकते हैं यह 12 वोल्ट 10 वाइट का सोलर पेनल है जो कि लूम सोलर कंपनी ने हमको इस को कि मदद से कभी भी आप ऐसा काम करते हैं अपना ध्यान रखे कि आप अपनी उगली वगरा ना काट ले क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सार्प होता है तो हम इसको अन्बॉक्सिंग कर ले था फ्रेंस और फिर इसके बाद देखते हैं किसमें क्या-क्या खासियत दी गई ह लृट तो आप वीडियो पर बह संद आए तो प्ली जरूर की जेगा चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए गा और इस लेकर नौइटर जरूर कर दीजिए गा वीडियो में कुछ भी समझ में आया कुछ अच्छा ना लगा तो प्लीज मुझे कॉमेंट करके बताना ताकि मैं अगली वीडियो में सुदार करने की पूरी कोशिश करूंगा तो फ्रेंज आप देख सकते हैं इस तरह मैंने इसका कवर हटा लिया तो यह सारी इसकी डिटेल्स वगएरा लिखी वी क्योंकि मैंने जब भी यह मेरे पास आया था एक्चुली तीन दिन पहले मेरे पास यह आ चुका है लेकिन मेरे पास वीडियो बनाने का कुछ रीजन बन नहीं रहा तक किसी रीजन के वज़े से तो मैं लेट वीडियो डाल रहा हूं तो मैं माफी चाहता हूँ आप सभ मुद्ध भी बढ़िया क्वालेटी का भी अच्छा देख सकता ब्रांड का नाम चपा है लूम सोलर और यहां पर आपको बार कोड़ दिया गया इस बार कोड़ से यह अगर आप सोलर पैनल खरीद रहो कोई भी कंपनी आगर मिरर के उपर आपका नाम दिखा हो कोई कंपनी का तो वह डूब्लीगेट हो सकता है नाम और इसका मिरर के अंदर दिया गया तो आप देख सकते हैं पीछे से कितना अच्छा इसका इसकी डिटेल्स वगएर अच्छे स सकते हैं जिस तरह से दस वार्ट का सोलर पैनल है और कुछ इसकी वोल्टेज वगएरा करेंट कितना है एंपियर वगएरा सब कुछ इसमें सो कर दिया गया है तो मैं आपको इसको टेस्ट करेंगे इसकी मजबूती के बारे में तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा य इच्छे से भी बहुत मजबूत है तो आप यकीन माने में इस पर आपको पेच कर गिरा के दिख रहा हूं देखिए बिल्कुल भी इसका कुछ नुक्सा नहीं हो और यह नुकीला भाग अगर हम इसको किसी भी नॉर्मल मिरर पर पटकाते तो आप यकिन माने वो पूरा चक कर सकते हैं तो बहुत ही चीप प्राइज में आपको यहां पर लूम सोलर की तरब से मिलेगा जो कि हमारी इंडिया की सेटिफाइट कंपनी है सबसे बड़ी बात ही हमारी इंडिया की कंपनी है तो यह लूम सोलर बहुत ही अच्छा बहुत ही चीप प्राइज में आपको ब बादल आयोगे हैं कम मतलब मोसम ऐसा है बारिस का जिसमें धूप कम हो रही है तो उसमें भी जो मोनो पेलर पैनल होता है तो वह आपको अच्छी खास एलेक्टिसिटी प्रोवाइड कराता है बजा इस पॉली के तो यह भी बेस्ट को लिटेगा तो आपको भी मिल जाएगा जिस भी परकार के आपको एसे जरी चाहिए दस वाट पैनल या छोटा पैनल या उससे बड़े से बड़े पैनल जो आपके घर के सारे क्यूपमेंट चला सकता और इनवर्टर वगरा सब कुछ आपको वैबसाइड पे मिल जाएगा तो एक बार जरूर वैबसाइड पे वि वोड का तो हम 50 वोड पे इसको सेट कर देंगे जैसा कि मैंने पैनल के पीछे प्लस और माइनस का वायर भी लगा दिया है तो अब हम इसको टेस्ट करेंगे कि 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 तो फ्रेंस हमने सोलर पेनल को अच्छी का सी दूप में रख दिया और मुल्टी मीटर पे हम इस सोलर पेनल के वायर जोड़ रहे हैं ताकि हम आपको इसकी रीडिंग बता से कि किसा प्रॉपर वर्क करता है कितना वॉल्टेज ये निकाल रहा है तो आप देख सकते हैं इसका सुई जो मूव किया मेरे पास डिजिलर मल्टी मीटर नहीं तामें माफी चाहूंगा तो आप देख सकते हैं यह लगबग कितना वॉल्ट निकाल रहा है लगबग यह 22 वॉल्ट निकाल रहा हमारा 12 वॉल्ट का है लेकिन यह दूप के वज़े से ज्यादा निकाल रहा है जिसी आप इस पर लोड़ दोगे तो इसका वॉल्टेज ऑटोमेटिक ही हो जागा तो यह आप देख सकते हैं मेरे पास 12 पावरफुल होती है और इसको हाई एंपियर भी चाहिए होता है तो मैं सोरी इसका वायर एक तूट गया तो मैं दूसरा भी निकाल देता हूं तो मैं इसको इससे चला कर दिखांगा फ्रेंस की कितना बेस्ट हो सकता है तो आप इस सोलर पैनल से अपनी बैटरी भी रही है यह हमारी मोटर तो दोस्तों कर दीजिए आप वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया तो चैनल को कर दिए सब्सक्राइब वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद फिर से बतारे तो लिंक इन दर डिस्क्रेप्शन आप जाकर विजिट जरूर कीजि और मेरी सोचल मीडिया की लिंक भी आपको मिल जाएगी तो वहाँ पर जाकर मुझे फोलो कर दिए ठाइंक यू फॉर दो वोचिंग मैं वीडियो और मिलता है फिर अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइबाय जेहिंद माइफ्रेंड्स